Dear students, Vande Mataram to all of you. आपका आपके ही channel English study with RN में स्वागत है। बच्चों, हम आपके सामने बहुत दिनों बाद आ रहे हैं, कुछ समय बीत गया है, लगभग एक डेढ़ महीने के बाद ही आ रहे हैं। एक्चुअली कुछ हेल्थ प्रॉब्लम थी, उसके वजह से हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे। तो अब आप के सामने हम आ गए हैं अपनी पूरी फुल एनर्जी के साथ। तो आपसे भी आशा करती हूँ कि फुल एनर्जी के साथ आप पढ़ने का प्रयास करें। आपके एग्ज़ाम में जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं, आपके कंपटीशन एग्ज़ाम में आने वाले हैं, उन सबको मैं यहाँ पे लेकर के आई हूँ। तो आज मैं आपको जो बताने जा रही हूँ उसमें से आपको वर्ब्स के करेक्ट फॉर्म को कैसे आप अपने सेंटेंसेस में यूज करेंगे, किस प्रकार से यूज करना है, वो सारी चीज़ें हम आपको लेकर के यहाँ आएंगे। अभी पार्ट वन है, पार्ट वन के बताने के बाद इसी तरह से आपके पार्ट्स तैयार होते जाएंगे। इस तरह से आपके पूरे टेंसेस का रिवीजन होता जाएगा। आपके सामने जो फॉर्म लेके आया, जो फॉर्मेट है हमारा, वो है fill in the blanks with suitable forms of the verbs given in the brackets, यानी कि आपको ब्रैकेट्स में सब कुछ वर्ब्स के सही फॉर्म दिए होंगे और एक सेंटेंस दिया होगा और ब्लैंक्स में आपको जो एक खाली स्थान है इनमें से आपको फिलअप करना होगा। वो चीज़ हम समझाते जाएंगे, एक एक सेंटेंसेस का आपको एक्सप्लेन भी करते जाएंगे। तो चलिए चलते हैं आगे, हम एक्सप्लेन करते हैं। तो आपके सामने एक सेंटेंस दिया है, सेंटेंस है आपका ही, फिर यहाँ पे आपका blank space college every day, college every day. अर्थ क्या हो रहा है कि कॉलेज एवरी डे। अब यहाँ गोइंग होगा या गोज होगा, तो देखिए यदि is going होता, is going होता तो वहाँ पे is going का भी यूज किया जा सकता, बट सिर्फ गोइंग दिया है तो यहाँ पे लगेगा ही ये कि इससे हमें जो सेंस आ रहा है वो सेंस आ रहा है हमारा प्रेजेंट, वो सेंस किसका आ रहा है, PRESENT INDEFINITE TENSE का सेंस हमारा आ रहा है, PRESENT INDEFINITE TENSE का सेंस आ रहा है, इसलिए यहाँ पे he goes every, he goes college every day, goes का यूज हम करेंगे। आप जानते हैं कि PRESENT INDEFINITE TENSE में क्रिया में जो हमारा मेन वर्ब होता है, मेन वर्ब में, अ, S E S I S लगा होता है या फर्स्ट फॉर्म लगा होता है। तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे ही है, ही के साथ में गोज का यूज किया जाना वेरी सिंपल, आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है हमारा my young brother to Mumbai last month, क्योंकि लास्ट मंथ मुंबई गया है और यहाँ पर टाइम को दर्शा रहा है, लास्ट मंथ यानी समय बीत गया है, टाइम क्या हो गया आपका, टाइम बीत गया है, पास्ट टेंस की बात कर रहे हैं, इसलिए पास्ट टेंस में हो जाने के कारण यहाँ पे my young brother went to Mumbai last month, पिछले महीने वह गया, ऐसा करके सेंस आ रहा है, इसलिए यहाँ पे हम वेंट का यूज करेंगे। चलिए इसी तरह से हम आगे और चलते हैं और देखते हैं कि हमारा और किस तरह से यूज किया जाना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप चलते हैं। He from fever since last night, ये तो आप पहली दूसरी से एप्लीकेशन पढ़ते रहे हैं, तो एप्लीकेशन में अब इसमें दिया है क्या यूज किया जाना है, हैज़ सफ़र सफर्ड किया जाना है, हैज़ बीन सफर्ड किया जाना है। तो एक चीज़ और बता दें आपको कि ये तो एप्लीकेशन का रट्टा मार है। वैसे ये सेंटेंस है हमारा, ये सेंटेंस दिया है fever since last night has been, ये है PRESENT PERFECT CONTINUOUS TENSE का। ये सेंटेंस जो दिया है ये है PRESENT PERFECT CONTINUOUS TENSE। और PRESENT PERFECT CONTINUOUS TENSE में आप जानते हैं कि हैज़ बीन और हैव बीन नामक दो ऑक्सिलरी वर्ब्स लगती हैं, लेकिन जिनमें टाइम होता है, जिनमें टाइम दिया गया होता है, और हमारा कैसा टाइम दिया है इसमें तो सिंस लगा हुआ है, तो टाइम की अभी बात हम नहीं करेंगे, पर आपको बताते चले निश्चित टाइम जिसमें लगा होता है उसके पहले हम सिंस का यूज करते हैं, और अनिश्चित जो टाइम होता है वहाँ पे हम फॉर का यूज करते हैं। वहाँ पे किसका यूज किया जाता है, फॉर का यूज किया जाता है। इसमें टाइम दिया हुआ है, इसमें आपको ऑक्सिलरी वर्ब्स फिलअप करना है, correct form of the verbs करना है, इसलिए यहाँ पे जो यूज हो जाना है आपका he has been, he has been suffering from fever since last night. इस तरह से आपका तीसरा करेक्ट हुआ। ही फिर ब्लैंक स्पेसेस और जस्ट नाउ, जस्ट नाउ तो ये सेंटेंस थोड़ा है छोटा, इस सेंटेंस में मेन रूप से आप ध्यान देंगे, छोटा दिख रहा है, इसका एक्सप्लेनेशन जो हम करते हैं पहले आपको समझा देते हैं। इसमें दो वर्ब्स आई है, हैज़ अराइव लगाए या अराइव्ड, किसका यूज किया जाना है। तो हम आपको बताते हैं इस सेंटेंस से हमारा पास्ट एक्शन को शो कर रहा है। ये किसको कर रहा है, पास्ट एक्शन को, पा, पा, पास्ट एक्शन को ये शो कर रहा है। बट इसमें हम जो पास्ट को तो कर रहा है, पर क्या करना है, इसका टाइम अननोन है, इसमें टाइम का कोई भी पता नहीं चल रहा है, तो टाइम का पता नहीं चल रहा है, इसलिए यह प्रेजेंट, प्रेजेंट को शो कर रहा है। टाइम का कोई एग्जैक्टली टाइम इसमें दिया नहीं है, टाइम क्या है। He has arrived just now, तो इसलिए यह सेंटेंस हमारा बन जाता है, ये सेंटेंस हमारा बन गया है PRESENT PERFECT TENSE का। टाइम होता तो ये पास्ट इंडेफिनिट हो जाता है ना, और टाइम ना होने की वजह से ये सेंटेंस पास्ट एक्शन को दिखा रहा है, बट इसमें हैज़ अराइव्ड का यूज किया जाना है। I working for two days, यही भी आपका आ गया है यहाँ पे PRESENT PERFECT CONTINUOUS TENSE का। प्रेजेंट, देखिए टेंस को पहचानना बहुत जरूरी है। हमारे PRESENT PERFECT CONTINUOUS TENSE पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ बोर्ड में हमने आपको समझाया हुआ, पूरे टेंस को अच्छी तरह से बताया हुआ है। हमारे लास्ट वीडियोस को हमारे प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट में जाकर के जो टेंसेस के बने हुए हैं हमारे, उनको देख करके आप इसको अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं।
तो आपका पूरा का पूरा सेंटेंस क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पे इस सेंटेंस की हमें पहचान क्या होती है, कौन से एक्सिलरी वर्ब से किस तरह का मेन वर्ब यूज किया जाता है। यहाँ पे आपके जिस तरह से एग्जाम आपके एग्जाम में आते हैं, आपके कंपटीशन एग्जाम में आते हैं, सो वो फॉर्म दिया गया है यहाँ पे, उसमें से आप कैसे भरेंगे। पर उसको जानने के लिए आपको आवश्यक है कि हम पहचानें कि I working for two, two hours, two hours दिया है तो ये किस टेंस का, यदि हमें टेंस की टेंस पता चल गया, यदि टेंस पता चल गया तो उसकी पहचान पता चल गई, उसमें यूज़ होने वाले एक्सिलरी वर्ब्स पता चल गए और वर्ब्स पता चल गए, तो ये बहुत सिंपल हो जाता है। तो हम ये जान लिए हैं कि ये है PRESENT PERFECT CONTINUOUS TENSE का, इसलिए इसमें एक्सिलरी वर्ब्स जो लगने वाला है हमारा लगेगा have been. I have been working for two hours. ठीक, ये चलते हैं इस तरह से। अब हम आगे चलते हैं आपके सिक्स में देखेंगे। सिक्स जो दिया हुआ है आपका, तो इसमें <coughs> ध्यान देंगे, I, I blank space in Patna since 1995, 1995। अब एक्चुअली क्या है, इसमें टाइम दिखा रहा है, टाइम भी दिया हुआ है, अब पटना में रह भी रहा है, तो ऐसी चीज़ें के लिए हम किसका यूज करेंगे, इसमें भी ये हो गया हमारा, ये जो हैव लिव्ड लिखा है, ये, ये सेंटेंस बन गया हमारा। सेंटेंस की जो यूज़ कर रहे हैं हम, ये बन रहा है PRESENT PERFECT TENSE। अब PRESENT PERFECT TENSE में कौन-कौन सी एक्सिलरी वर्ब्स लगती है, हैव बीन और हैज़ बीन, हैव बीन और हैज़ बीन दो लगती है। तो यहाँ पे जब हैव बीन तो दिया है, लिव्ड दिया है, हैव लिव्ड है, तो इसमें हम जान गए, पहचान गए कि ये PRESENT PERFECT TENSE का सेंटेंस है, इसलिए यहाँ पे जो हमारी एक्सिलरी वर्ब्स लगने वाली है हैव लिव्ड लगने वाली है, हैव के साथ में have lived in, in Patna since 1995। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं, Mughals, the Mughals blank space the battle of Panipat. Panipat को मुगलों ने, पानीपत के युद्ध को मुगलों ने जीता। इस सेंटेंस, ये सेंटेंस हमें शो कर रहा है कि पास्ट में होने वाली घटना ये आई है, तो ये हो गई है पास्ट इंडिफिनिट टेंस का। पास्ट इंडिफिनिट टेंस में जानते हैं कि सिंपल अफर्मेटिव सेंटेंस के साथ में मेन वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज किया जाता है, इसलिए यहाँ पे वॉन का यूज किया जाना। The Mughal won the battle of Panipat, battle of Panipat, मुगलों ने पानीपत का युद्ध जीता। ठीक, आगे चलते हैं, स्टीफेंसन, फिर black, blank space the steam engine. Steam engine की खोज किसने की है? स्टीम इंजन की जो खोज की है वो किसने की है? अब यहाँ पे भी क्या आना है आपका इन्वेंटेड, ये भी पास्ट का, ये भी किस चीज़ का हो गया आपका पास्ट इंडिफिनिट का हो गया है, ये भी पास्ट इंडिफिनिट टेंस का है, इसलिए यहाँ पर हम यूज जो करने वाले हैं वो यूज होगा इन्वेंटेड का। यहाँ पे यूज किसका किया जाना है, इन्वेंटेड का। तो I have lived in Patna since 1995, the Mughals won the battle of Panipat, Stephenson invented the steam engine.
आगे चलते हैं। Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi has dead, dead. तो महात्मा गांधी की मृत्यु हुई, महात्मा गांधी की मृत्यु हुई, ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस का है। पास्ट इंडेफिनिट टेंस होने की वजह से, past indefinite tense, past indefinite tense होने की वजह से इसमें डेड का यूज किया जाना है। Mahatma Gandhi dead in nineteen forty eight, nineteen forty eight. Next question, she blank spaces before her husband came. एक चीज़ बता दें कि ऐसे सेंटेंसेस जिसमें बिफोर लगा हो और After लगा हो, After लगा हो, तो ये दो सेंटेंसेस को मिला के बनाए जाते हैं। ये दो सेंटेंसेस को मिला के बनाए जाते हैं पास्ट इंडेफिनिट टेंस। कौन कौन सा? पास्ट इंडेफिनिट टेंस और past perfect tense, past perfect tense, ये दो टेंसेस को मिला के बने होते हैं। बट जिसमें बिफोर लगा होता है उसमें कार्य पहले किया जाता है, तो उसको पास्ट परफेक्ट टेंस के रूप में हम पास्ट परफेक्ट टेंस के रूप में उसका ट्रांसलेट या यूज़ करते हैं, और जो बाद में कार्य होता है उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के रूप में ये यूज किया जाता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि इसमें बिफोर लगा हुआ है, तो जो कार्य पहले हो रहा है, जो कार्य पहले हो रहा है उसको हम किसके रूप में करेंगे? पास्ट परफेक्ट टेंस के रूप में, पास्ट परफेक्ट टेंस के रूप में। तथा सेकेंड वाला जो हमारा यहाँ पे वो किया जा रहा है, सेकेंड वाला जो एक्शन किया जा रहा है वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस के रूप में होगा। तो पास्ट परफेक्ट टेंस का क्या एक्सुअली वर्ब लग रहा है, कौन सा वर्ब लगता है उसमें? हैड, ओनली हैड लगता है, और मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो she had dead before her husband came, यानी कि उसके पति के आने से पहले वह मर चुकी थी, मर चुकी थी। इसको अच्छी तरह से पढ़ें, ये सेंटेंसेस ऐसे आपके बार-बार रन करते रहते हैं, बार-बार आते रहते हैं, तो इनको जानना बहुत ज़रूरी है। दो सेंटेंसेस, दो टेंसेस को बन, मिला के बनाए जाते हैं। यही इसी तरह का यही रूल इसमें भी है। द ट्रेन हैड लेफ्ट, देखिए इसमें पहले इसमें दिया है past indefinite, past perfect tense का यूज किया गया, अब आपको पास्ट इंडिफिनिट का यूज करना है, पास्ट इंडिफिनिट का यूज करना है, क्योंकि द ट्रेन हैड लेफ्ट यहाँ पे आपका कंप्लीट हो गया है, यहाँ पे इतने से कंप्लीट होता है पास्ट परफेक्ट टेंस। अब नेक्स्ट बचा बिफोर लग गया, तो दे, अब हम क्या यूज करेंगे? पास्ट इंडिफिनिट। तो पास्ट इंडिफिनिट में आप सभी जानते हैं कि मेन वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज किया जाता है, तो हम अप्लाई करेंगे the they reached the station, they reached the station, the train had left before they, they reached the station. ठीक, अब आगे चलते हैं।
They will play cricket if the principal allow, allowed, allows, allowed. अब इसमें देखेंगे ये जो हमारा पहला सेंटेंस दिया दे विल प्ले क्रिकेट, इसमें जो हमारा सेंटेंस बनने वाला है वो इफ़ के कारण बनेगा। ये सेंटेंस में पहला जो हमारा प्रिंसिपल क्लास लगा, ये क्लासेस होते हैं, तो इसमें जो क्लास के रूप में दिया गया है तो इसमें विल प्ले यानी फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस को शो कर रहा है। और दूसरा सेंटेंस जो है हमारा यहाँ पर, यहाँ पर अब जब किसी फ्यूचर इंडेफिनिट का यूज किया गया और यदि सेंटेंस में, सेंटेंस में यदि इफ़ लगा है, इफ़ लगा है तो वहाँ पर हम PRESENT INDEFINITE TENSE के वर्ब का यूज करते हैं, PRESENT INDEFINITE TENSE का यूज करते हैं। इसलिए इसमें हो जाएगा they will play cricket if the principal allows them. Sense भी कहता है कि वे क्रिकेट तभी खेलेंगे जब, यदि वो क्रिकेट खेलेंगे यदि प्रिंसिपल अलाउ करते हैं, उन्हें अलाउ करते हैं, ठीक। तो यहाँ पे ये हम PRESENT INDEFINITE TENSE के रूप में कर दिए। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट जो सेंटेंस दिया गया है उसको देखेंगे आप। He blank spaces a letter at, the letter at. यहाँ पे दो, अ, has not written, did not written. अब एक सेंटेंस हमारा पहले आया था कि ये प्रा-, पास्ट, ये जो एक्शन है, एक्शन किसको शो कर रहा है हमारा, पास्ट को शो कर रहा है, एक्शन पास्ट को शो, शो कर रहा है, बट इसमें एट लग जाने के कारण, अभी एट ये शब्द लग जाने के कारण इसमें हम PRESENT PERFECT TENSE के रूप में यूज करेंगे। He has not written a letter yet, है ना, अभी उसने पत्र, अभी पत्र नहीं लिख चुका है, जिसका सेंस कह रहा है। तो इसमें देखिए एट लग गया, इसके कारण यह हैज नॉट रिटन यानी प्र-, PRESENT PERFECT TENSE के रूप में यूज किया जा रहा है, ठीक किया जाता है इसमें। तो इसमें हम लगाएँगे has not written. When I blank my work I shall take rest. अब इसमें भी देखेंगे जैसा आपका रूल चलता है आफ्टर बिफोर का, इसी प्रकार से इसमें भी किया जाता है, इसमें भी किया जाता है। तो जिस ये एक्चुअली क्लासेस के रूप में यूज किया गया, यहाँ पे आप देखिए कॉमा भी यूज किया गया है। तो व्हेन आई फिनिश माय, देखिए यहाँ पे जब यदि हम प्रेजेंट सॉरी फ्यूचर इंडेफिनिट का यूज किया गया है तो फ्यूचर इंडेफिनिट के साथ में यहाँ पे जिस तरह से बताया गया कि क्लासेस में हम फ्यूचर इंडेफिनिट के सेंस के अकॉर्डिंग हम चलेंगे तो वहाँ PRESENT INDEFINITE TENSE का यूज किया जाता है। तो यहाँ पे when I finish my work I shall take rest, तो यहाँ पे when I finish my work I shall take rest, यहाँ पे ये भी आपको समझ में आ गया कि फिनिश का यूज किया गया। नेक्स्ट चलते हैं हम आगे। अब He told me that she for seven days, for seven days. तो यहाँ पे अब आप देखेंगे कि ही टोल्ड मी दैट किस रूप में दिया गया है, ये दिया गया है नरेशन के रूप में, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट नरेशन के रूप में। नरेशन के रूप में he told me that she for seven days. अब यहाँ पे ये सेवन डेज जो दिखा रहा है, सेवन डेज यह टाइम को भी दिखा रहा है। टाइम को दिखाने के कारण टाइम को भी दिखा रहा है, तो जिसमें टाइम लगा होता है वो, और इसका जो सेंटेंस यहाँ पे सेंस बता रहा है कि वह सेंटेंस बन गया है किसका, past PERFECT TENSE का। past PERFECT TENSE के रूप में यूज किया जाना है इसे। तो ये past PERFECT TENSE यहाँ पे जो सेंटेंस दिया गया होगा, एक्चुअली यह क्लासेस, सॉरी नरेशन का यूज किया गया। नरेशन के लिए जो भी सेंटेंस यहाँ आए रह गया होगा उसका आप जानते हैं कि यदि PRESENT INDEFINITE TENSE है तो पास्ट इंडिफिनिट हो जाता है। पास्ट, अ, परफेक्ट टेंस रहा, सॉरी PRESENT PERFECT TENSE रहा है तो past PERFECT TENSE हो जाता है। उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो हमारा लगने वाला है past PERFECT TENSE का यूज हैड बीन इल, यहाँ पे जो लगेगा ही टोल्ड मी दैट, सीधा सा मान लीजिए कि ये नरेशन है, नरेशन के रूप में जो यूज किया गया है तो वॉज इल नहीं आएगा और टाइम भी ये इसमें शो कर रहा है, टाइम लगा हुआ है, इसलिए हैड बीन इल का यूज किया जाना है। Bhavna will have reached home before the sun use. अब जैसे हमने बताया कि एक आफ्टर बिफोर का जो सेंटेंस बनता है तो PRESENT INDEFINITE TENSE, past INDEFINITE TENSE और past PERFECT TENSE को मिला के बनता है। दूसरा जो बनाया जाता है, दूसरा सेंटेंस ऐसे वाले जो आते हैं तो future, future PERFECT TENSE, future PERFECT TENSE एवं फ्यूचर एवं PRESENT INDEFINITE TENSE को मिला के बनाए जाते हैं। Future PERFECT TENSE and PRESENT INDEFINITE TENSE, ऐसे करके जिनमें आफ्टर बिफोर लगा होता है, तो इसमें पहले से भावना विल हैव रीच्ड, ये बन गया हमारा future PERFECT TENSE, future PERFECT TENSE बन गया। Will have reached home before the sun, अब हमको यूज करना है किसका, PRESENT INDEFINITE TENSE को, PRESENT INDEFINITE TENSE को यूज करना है तो सिंपल सीधा सा हम सेट्स को यूज कर देंगे। Bhavna will have reached home before the sun sets. ठीक, नेक्स्ट चलते हैं Seema and Rekha Blank spaces to cinema last night, last night है तो ये दोनों लास्ट नाइट पे है, बीती हुई रात को है, तो सिंपल सा सेट, अ, आ रहा है कि बीता हुआ समय है, लास्ट नाइट का है, इसलिए यहाँ पे ये जो हो, ये सेंटेंस जो लगा, ये जो एबव लगा, ये past perfect tense का है और इसमें ये, अ, ये जो PRESENT PERFECT TENSE का ये है, PRESENT PERFECT TENSE का हैव गॉन है और ये है पास्ट इंडेफिनिट टेंस का। पास्ट इंडेफिनिट टेंस ये सेंटेंस का जो हमारा सेंस शो कर रहा है ये पास्ट का कर रहा है, इसलिए यहाँ पे went. Seema and Rekha went to cinema last night, last night. अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं इट, फिर blank spaces for five hours, five hours. तो इसमें क्या हो जाएगा हमारा, इसमें देखेंगे कि इट हैज़ बीन रेनिंग, पाँच घंटे से बारिश हो रही है। अब एक्चुअली इसमें टाइम लगा हुआ है तो आपको तो समझ में आ गया कि टाइम PRESENT PERFECT CONTINUOUS में लगता है, past perfect continuous में लगता है और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में इसका यूज किया जाता है, टाइम को शो कर रहा है। और पास्ट, पास्ट परफेक्ट टेंस में भी और PRESENT PERFECT TENSE में भी टाइम को शो करना किया जाता है। तो इसमें से आपका कॉन्टिन्यूअस की एक्सोलरी वर्ब्स है और पास्ट परफेक्ट और PRESENT PERFECT CONTINUOUS की है, इसलिए टाइम के अकॉर्डिंग यह बन गया हमारा past PRESENT PERFECT CONTINUOUS tense. PRESENT PERFECT CONTINUOUS होने के कारण इसमें it has been raining for five hours, ठीक। तो यहाँ पे हम लगाएँगे has been raining. Five plus five, it is very important, five plus five. अब मेक होगा या मेक्स होगा, तो ये फाइव के हिसाब से नहीं जाइएगा कि यहाँ प्लूरल फॉर्म को यहाँ कर रहा फाइव या फाइव प्लस फाइव, पाँच और पाँच, यानी पाँच को पाँच से जोड़ा जाएगा तो क्या बनेगा, ये PRESENT INDEFINITE को, PRESENT INDEFINITE को शो कर रहा है। फाइव प्लस फाइव मेक्स टेन बनाते हैं, पाँच और पाँच, पाँच में पाँच जोड़ा जाए, जोड़ते हैं तो दस बनता है, यानी यहाँ पे ऐसे दिया गया, ठीक। तो फाइव प्लस फाइव मेक्स टेन, ये दिखा रहा हमारा PRESENT INDEFINITE TENSE, ठीक। Next and last, next and last, अब ट्वेंटी क्वेश्चन ही हम आपके सामने लेकर के आए हैं। My elder son, my elder son born blank spaces born in nineteen ninety seven, मेरे बड़े बेटे का जन्म हुआ, जन्म हुआ। तो ये पास्ट किसको दिखा रहा है, वॉर्न है ना, यहाँ पे जो लग रहा है my elder son was born का जन्म हुआ। अभी ये यहाँ पे इससे हमारा शो हो रहा है कि आ, क्या, आ, क्या हो रहा है, ये नहीं हमें बीता हुआ समय दिखा रहा है। नाइनटीन नाइन्टी सेवन बीता हुआ, पच्चीस छब्बीस पच्चीस बाईस तेईस साल पहले की बात को यहाँ पे यानी ये इसे बता रहा है। तो यहाँ पे हम वॉज का यूज करेंगे। इस तरह से आपके ट्वेंटी क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं जो आपके एग्जाम के लिए, आपके कंपटीशन एग्जाम के लिए और eight to, eight to twelfth schooling life के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आपका आपका कहा जाता है कि जो टेंस होता है पूरे ग्रामर की रीढ़ होती है, बैकबोन होती है, और वो स्ट्रांग हो गई तो आपको कहीं भी किसी भी प्रॉब्लम को फेस नहीं करना पड़ेगा। तो इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल से ज़रूर बने रहिएगा। For watching this video, thanks, thanks a lot.